प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण में अध्याय छः शब्द रचना, उपसर्ग और प्रत्यय के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम इसमें उपसर्ग के बारे में आज सीखेंगे कि उपसर्ग क्या हैं। उपसर्ग भाषा के ऐसे सार्थक एवं लघु रूप हैं जिनका स्वतंत्र रूप से प्रयोग नहीं होता। इसका अर्थ है बच्चों कि उपसर्ग शब्दों का एक छोटा रूप होता है जिन्हें अकेले प्रयोग नहीं किया जाता। तब इनका प्रयोग कैसे होता है बच्चों कि ये शब्दों के आगे जुड़कर नया शब्द बनाते हैं तथा उनके अर्थ में नवीनता लाते हैं, यानी एक नयापन लेकर आते हैं। उदाहरण से समझिए बच्चों कि उपसर्ग जैसे उप, उप एक उपसर्ग है, यानी इसका स्वतंत्र रूप से प्रयोग नहीं होता, बल्कि इसे अन्य शब्दों के शुरू में यानी आरंभ में जोड़ा जाता है। जैसे हार एक मूल शब्द, मूल शब्द वो शब्द है जिसके शुरुआत में उपसर्ग जोड़कर नया शब्द बनाते हैं। तो जब हार शब्द के शुरुआत में उप शब्द को लगाएंगे तो नया शब्द बनेगा उपहार। तो इस तरह से बच्चों हार शब्द का जो अर्थ था उसमें एक नयापन आ जाता है, यानी उसका अर्थ बदल जाता है। पहले हार का मतलब क्या था? हार जाना। जब उसमें उप उपसर्ग को जोड़ा गया तब नया शब्द बना उपहार, यानी एक भेंट या पुरस्कार, तो उसका अर्थ बिल्कुल बदल गया। दूसरा उदाहरण देखिए, जैसे मूल शब्द है मान, इसमें हमने अप उपसर्ग को जोड़ दिया तो नया शब्द बन गया अपमान। पहले मान का अर्थ था सम्मान, और जब अप उपसर्ग जोड़ा गया तो बन गया अपमान, यानी कि किसी का सम्मान न करना, अपमान करना। तो इस तरह से बच्चों उपसर्ग मूल शब्द के शुरू में लगते हैं और नए शब्दों का निर्माण करते हैं और उनके अर्थ में भी परिवर्तन ला देते हैं। इस तरह से बच्चों उपसर्ग की जो परिभाषा है वो है आपको याद करनी है कि जो शब्दांश, शब्दांश का मतलब क्या हुआ कि शब्द का एक अंश यानी शब्द का एक हिस्सा, कि जो शब्दांश किसी शब्द के पूर्व में जुड़कर, पूर्व का मतलब पहले जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन लाते हैं, वे उपसर्ग कहलाते हैं। तो इस तरह से बच्चों उपसर्ग के परिभाषा और एक उदाहरण याद रखना है। कोई भी एक उदाहरण कर सकते हैं कि ए उपसर्ग न्याय शब्द मूल शब्द और नया शब्द बना अन्याय, तो इसे बच्चों उपसर्ग कहा गया। ये जो शब्दांश हैं ये उपसर्ग का कार्य करते हैं। अब बच्चों उपसर्ग के प्रकार, इसमें आपको इनके केवल नाम याद रखने हैं कि उपसर्ग कितने प्रकार के हैं। इनको चार भागों में, चार वर्गों में बांटा गया है मुख्य रूप से। संस्कृत के उपसर्ग यानी जो संस्कृत भाषा के हैं, हिंदी के उपसर्ग, अरबी, फारसी, उर्दू के उपसर्ग, इनको एक ही ग्रुप में रखा गया है। और संस्कृत के अव्यय यानी संस्कृत के ऐसे शब्दांश से जो अव्यय का काम करते हैं। अव्यय शब्द आपने पढ़े थे ना, जिन पर लिंग वचन का प्रभाव नहीं पड़ता। तो उपसर्गों को बच्चों चार भागों में बांटा जाता है, केवल आपको इनके नाम याद रखने हैं। और इसके बाद क्या करना है कि हमें इन उपसर्गों से शब्दों की रचना बनानी सीखनी है। कैसे कि हमें उपसर्ग दिया जाए कि ए उपसर्ग है तो हमें उससे शब्द निर्माण करना आना चाहिए, शब्द रचना करनी आनी चाहिए। कम से कम दो शब्दों की रचना आपको याद रखनी है कि ए उपसर्ग से अधर्म अमर, आ उपसर्ग से आदर आधार, अप उपसर्ग से अपयश अपकार, अनु उपसर्ग से अनुरूप अनुचर, या फिर अनुवाद अनुभव। कोई भी दो शब्द बच्चों आप कर सकते हैं। इनके जो अर्थ हैं ये केवल पढ़ने के लिए, समझने के लिए हैं। हमें करना क्या है, उपसर्ग से दो शब्दों का निर्माण या रचना करनी आनी चाहिए कि वी उपसर्ग दिया मिलेगा हमें तो हमें नए शब्द बनाने हैं, विजय, विदेश। अति उपसर्ग से अतिशय, अत्याचार। दुर उपसर्ग से दुर्गम, दुर्दशा।
निर उपसर्ग से निर्बल, निर्मल। दुष उपसर्ग से दुष्कर्म, दुस्साहस। इस तरह से बच्चों हमें उपसर्ग और उनसे दो दो शब्दों का निर्माण या रचना करनी है। तो बच्चों आज हमें यहाँ तक रिवाइज करना है और इन्हें याद करना है। अच्छा बच्चों, धन्यवाद।